फिल्म इंडस्ट्री से एक और कपल के सेपरेशन की खबरें आ रही है। इस कपल के सेपरेशन की खबरें तो पिछले कुछ समय से ही आ रही थी, लेकिन अब कहा जा रहा है कि कपल वाकई में सेपरेट हो चुका है, क्योंकि जो wife है उन्होंने अपने husband का सरनेम अपने नाम के आगे से हटा दिया है। मैं बात कर रही हूँ t series के मालिक Bhushan Kumar और उनकी wife divya khosla kumar की। Bhushan Kumar और दिव्या खोसला अलग हो गए हैं ऐसा कहा जा रहा है, क्योंकि सोशल मीडिया पर दिव्या खोसला, जिनका पहले इंस्टा आईडी पर नाम था divya khosla kumar, उन्होंने अपने नाम के आगे से कुमार हटा दिया है और खोसला में एक एक्स्ट्रा एस लगा दिया है। जैसे ही फैंस ने देखा कि दिव्या खोसला ने अपने नाम के आगे से कुमार सरनेम हटा दिया है, तो लोगों ने यही कहा कि ये दोनों सेपरेट हो चुके हैं। जहां तक बात करें Bhushan Kumar की, तो इस वक्त वो फिल्म इंडस्ट्री के सबसे रिचेस्ट पर्सन है, ना सिर्फ म्यूजिक के मामले में बल्कि फिल्मों के मामले में भी वो टॉप पर है। वो कई सारी फिल्में प्रोड्यूस कर रहे हैं और बड़े-बड़े सुपरस्टार्स उनके बैनर पर काम कर रहे हैं। divya khosla kumar की बात करें तो वो खुद एक एक्ट्रेस हैं, डायरेक्टर भी हैं और t series की फिल्म में उन्होंने काम भी किया है। दिव्या t series के साथ प्रोफेशनल रिलेशनशिप्स में तो है, लेकिन पर्सनल रिलेशनशिप में नहीं है, ऐसा पता लगता है उनके सोशल मीडिया हैंडल से। इंस्टाग्राम पर divya khosla kumar ने पिछले दो तीन सालों में Bhushan Kumar के साथ ना कोई फोटो डाली है, ना ही कोई वीडियो डाली है। इस बीच इन दोनों की एनिवर्सरी आई होगी, एक दूसरे के बर्थडेज आए होंगे, दोनों का एक बेटा है उसकी भी बर्थडे आई होगी, लेकिन Bhushan Kumar के साथ दिव्या खोसला ने एक भी पोस्ट नहीं की है। आखिरी बार दिव्या खोसला ने Bhushan Kumar के साथ एक वीडियो पोस्ट की थी, वो 2021 की थी। उसके बाद Bhushan Kumar के साथ दिव्या ने ना कोई फोटो डाली है और ना ही कोई वीडियो पोस्ट की है और इसी से लोगों का कहना है कि ये दोनों अलग हो चुके हैं। सबसे बड़ी बात, पिछले कुछ सालों में दोनों एक साथ किसी पब्लिक इवेंट में भी नजर नहीं आए हैं। और तो और t series का गणपति जो इतना बड़ा होता है, वहां पर भी Bhushan Kumar अलग से अकेले पूजा करते नजर आए और दिव्या खोसला ने भी अकेले अलग से पूजा की, यानी कि एज अ कपल दोनों ने साथ में पूजा नहीं की। इसके बाद सेपरेशन की खबरें और ज्यादा बढ़ गई। हालांकि कुछ लोगों का कहना है कि ये सेपरेशन की खबरें गलत है, ये दोनों अलग नहीं हो सकते, क्योंकि अगर इन दोनों ने तलाक लिया तो Bhushan Kumar को दिव्या खोसला को एलिमनी के रूप में मोटा पैसा देना पड़ेगा। Bhushan Kumar बहुत बड़े करोड़पति है, ऐसे में तलाक होगा तो ये सबसे महंगा तलाक होगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर सब कुछ ठीक है तो दिव्या खोसला जो पहले अपने सरनेम के आगे कुमार सजाए हुए थी, उन्होंने ये कुमार हटाया क्यों? क्योंकि t series फैमिली या t series से जुड़ा होना एक बड़ी बात है, बहुत बड़ी कंपनी है ये फिल्म इंडस्ट्री की। आखिर फिर ऐसी क्या बात हुई कि दिव्या खोसला ने अपने नाम के आगे से कुमार सरनेम हटाया? ये बहुत बड़ा सवाल है।